देखो यार, अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन से टिकट निकालना चाहते हैं, तत्काल टिकट निकालना चाहते हैं, तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, कंप्लीट प्रोसेस बताएंगे। आप अपने मोबाइल फ़ोन से तत्काल टिकट निकाल सकते हैं, या तो परसों नरसों का, या फिर 4 महीने बाद का, 2 महीने बाद का, 3 महीने बाद का, आप इजीली अपने फ़ोन से टिकट निकाल सकते हैं, वो अभी कम प्राइस में, ठीक है, चीपेस्ट। एक्चुअली हुआ क्या, अभी मेरा एक दोस्त मुंबई आ रहा है, ठीक है, तो फ़ोन किया, बोला यार टिकट मुझे चाहिए, तो बोला चला जा मार्केट में, भाई टिकट निकालने वाले बहुत सारे हैं, जाहिर सी बात है अगर कोई टिकट निकालेगा तो भाई उसका चार्जेस तो चाहिए चाहिए। तो जो 700 का टिकट है उसे 1200 रुपये में दे रहा था, सोचो 500 रुपये एक्स्ट्रा ले रहा था। तो मेरे इधर फ़ोन किया तो मैं चेक किया तो मैं बोला यार 700 रुपये में, तो बोला क्या बात करता है, तू ही निकाल दे। तो मैं बोला ठीक है यार, मुझे टॉपिक भी मिल गया, आपके कमेंट भी आते रहते हैं कि मोबाइल फ़ोन से टिकट कैसे निकाले, प्रिंट कैसे करे। सो हम आपको कंप्लीट डिटेल बताएंगे आपको किस तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन से तत्काल टिकट निकालना है। सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर देना और आप इस वीडियो को शेयर भी कर देना, और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर देना। और दोस्तों अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है टिकट बुक करने में तो कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आप ये चीज़ सीख लेते हैं ना तो गाँव में <laughs> होता है ना, जब किसी बंदे के पास कोई जानकारी हो जाती है तो लोग जाके बहुत मस्का पालिश लगाते हैं, बाबू प्लीज़ मेरा एक काम कर दो ना। तो अगर सीख लेते हैं ना तो भाई क्या क्या फ़ायदा होगा आप नहीं समझ सकते हो। चलिए मैं आपको मोबाइल फ़ोन में कंप्लीट डिटेल से बता देता हूँ आपको कैसे क्या करना है। सो दोस्तों इस वीडियो में हम सीखेंगे अगर आप तत्काल टिकट बुक करना चाहते हैं सो आप कैसे करेंगे।
तो दोस्तों एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए जो टाइटल दिख रहा है ना, आपको टाइटल पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपको नीचे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर app link नीचे आ रहा है, तो आपको सिंपली एप्लीकेशन पर क्लिक करके आपको एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेना है।
यही एप्लीकेशन, वैसे एप्लीकेशन बहुत सारी हैं, लेकिन मैं आपको confirm ticket ही से बताऊंगा जिससे टिकट निकालना काफ़ी ज़्यादा आसान होता है। बस आपको IRCTC का अकाउंट चाहिए, वो अकाउंट आप कहाँ से बनाएंगे मैं आपको आगे बता देता हूँ। तो जैसे आप ओपन करेंगे जो एप्लीकेशन का इंटरफेस है कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। अगर आपसे परमिशन मांगता है तो आपको परमिशन दे देना है। अब दोस्तों आप देख सकते हैं कि एप्लीकेशन का जो इंटरफेस है काफ़ी ज़्यादा सिंपल है, काफ़ी आसान है। अगर आपको टिकट बुक करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं, फ्लाइट को आप यहाँ से कर सकते हैं। मेरा नेट काफ़ी ज़्यादा स्लो चल रहा है, सॉरी। आप देख सकते हैं फ़्लाइट का यहाँ से है और बस का यहाँ से है, तो आप इजीली तीनों चीज़ यहाँ से बुक कर सकते हैं। लेकिन हम टिकट की बात करने वाले हैं। सो आप देख सकते हैं कि IRCTC train, okay. तो सबसे पहले आप कहाँ से जाने वाले हैं, जैसे मैं मुंबई से उत्तर प्रदेश या फिर वाराणसी जाने वाला हूँ, तो यहाँ पर मैं मुंबई टाइप करता हूँ, या फिर अगर मुझे स्टेशन का नाम पता है तो मैं स्टेशन का नाम टाइप कर देता हूँ LTT। आपको जहाँ से जाना है सबसे पहले उस स्टेशन का नाम लिखना है, उसके बाद में कहाँ पर जाना चाहते हैं वह डाल देना है, जैसे बनारस, वाराणसी जंक्शन, VBS, ठीक है।
वाराणसी जंक्शन में डाल दिया। अब आपको कितने तारीख का चेक करना है, जैसे अगले महीने का या फिर तत्काल या फिर कल परसों का, जो भी आपको चेक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको, आप देख सकते हैं पूरा का पूरा कैलेंडर मिल जाएगा। आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैंने 8 सेलेक्ट कर दिया। अब मैं सर्च ट्रेन पर क्लिक करता हूँ। जैसे मैं क्लिक करूँगा अब आप देख सकते हैं कि 8 फरवरी की जितनी सारी ट्रेनें, सारी की सारी ट्रेनें यहाँ पर आ चुकी है। आप देख सकते हैं सारी की सारी ट्रेनें यहाँ पर आ चुकी हैं। किसी में खाली है, किसी में खाली नहीं है। और हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूं, अगर आप तत्काल टिकट बुक करना चाहते हैं तो सुबह 10 बजे एसी का होता है, third AC, first AC, second AC, जो भी आप बुक करना चाहें, और आपको 11 बजे जनरल का मिलेगा। तो आपको 11 बजे ही करना है। अगर टिकट अवेलेबल रहेगा तो आप किसी भी टाइम कर सकते हैं। अगर टिकट अवेलेबल नहीं रहेगा तो आपको 10 या 11 बजे बुक करना पड़ेगा। आप देख सकते हैं अभी 4:29 हो रहे हैं। आप देख सकते हैं कि जैसे मैं थोड़ा सा आगे गया, यहाँ पर टिकट अवेलेबल दिखाने लगा, ठीक है। अगर टिकट अवेलेबल दिखाता है तो आपको बुक कर लेना है और यहाँ पर देख भी लेना है, ठीक है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर अवेलेबल नहीं है, यहाँ पर कितने परसेंट चांस है। अगर अवेलेबल रहेगा तो कुछ इस तरीके से शो करेगा। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर 160 सीट अवेलेबल है, 660 रुपया लगेगा, अवेलेबल है। अगर चांस लिखा रहेगा तो समझ लो चांस है, ठीक है, कंफर्म नहीं है, टिकट जो है कंफर्म नहीं है। बाकी यहाँ पर आप देख सकते हैं वेटिंग, वेटिंग, और यहाँ पर RAC 3 है। तो इस तरीके से आपको देख लेना है, ठीक है। देखने के बाद ही बुक करना है। जैसे मान लो मुझे यह वाला टिकट बुक करना है, ठीक है, तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा। जैसे मैं क्लिक करूँगा अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मोबाइल नंबर मांग रहा है, तो आप मोबाइल नंबर से नहीं तो आप अपने Facebook, गूगल से लॉगिन कर सकते हैं। तो चलिए मैं गूगल से कर लेता हूं, आप अपना मोबाइल नंबर भी डाल के कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अगर आप गूगल से करेंगे, जीमेल से करेंगे तो जो भी टिकट आप बुक करेंगे आपके जीमेल पे जाएगा। अगर आप मोबाइल नंबर से करेंगे तो जो भी टिकट बुक करेंगे PNR number के साथ में आपके मोबाइल पर मैसेज आएगा। तो आप अपने हिसाब से कर लेना। तो यहाँ पर हमने एक जीमेल को सेलेक्ट कर लिया। ओके, आप देख सकते हैं कि लॉगिन सक्सेसफुल वेरीफाई हो गया। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो सारे टिकट है, सारे के सारे टिकट आ चुके हैं। लेडीज़ तत्काल, आप देख सकते हैं तत्काल का यहाँ पर है, तो तत्काल का 10 और 11 बजे होता है, तो अभी टाइम नहीं है तत्काल का। बाकी जनरल का, लेडीज़ का आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सब कुछ है। तो जैसे मुझे यह वाला टिकट बुक करना है, ठीक है, यह वाला, तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ। जैसे मैं क्लिक करूँगा अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पैसेंजर का डिटेल मांग रहा है। तो आप अगर मेल हो तो मेल सेलेक्ट करना है, फीमेल हो तो फीमेल सेलेक्ट करना है। जैसे मैं मेल हूँ और यहाँ पर मैं डाल देता हूँ अरविंद, ठीक है। एज कितनी है, 26। बाकी आपको कौन सी सीट चाहिए, लोअर, अपर, मिडल, कौन सी चाहिए आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। साइड की लोअर, साइड की अपर, या फिर बीच वाली, या फिर मिडल, या फिर लोअर, आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ से आपको इंडिया सेलेक्ट करना है, अब यहाँ से सेव कर देना है, ठीक है। जैसे आप सेव करेंगे अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक पैसेंजर का डिटेल सेव हो चुका है। अब अगर आप इसमें किसी और का टिकट निकालना चाहते हैं तो आपको ऐड अडल्ट पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में दूसरे पैसेंजर का, जैसे मैं यहाँ पर डाल देता हूँ सोनू डाल दिया, एज 22,
यहाँ पर मैं मिडल डाल दिया और यहाँ पर सेव कर दिया। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दो पैसेंजर का डिटेल सेव हो गया है, ठीक है। अब यहाँ पर एक ऑप्शन है, अगर आप यहाँ पर सेलेक्ट करना चाहते हैं तो आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। लोअर अपर यहाँ से कर सकते हैं, लेकिन रहने देना इसको। अब आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालना है, शायद यह ज़रूरी है। अभी हम स्किप करते देखते, अगर बाद में मांगेगा तो ठीक है, नहीं मांगेगा तब भी ठीक है। बाकी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दो ऑप्शन आ गया है, ठीक है। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे ना तो 129 रुपये, अगर आप इस पर क्लिक कर देते हैं तो 129 रुपये आपसे एक्स्ट्रा लेगा। अगर आप टिकट कैंसिल करते हैं तो एक भी रुपये आपका नहीं कटेगा, ठीक है। तो हम इसे कैंसिल कर देते हैं। अगर आप इसे सेलेक्ट करके रखेंगे तो आपका ज़्यादा पैसा कटेगा और अगर आप सेलेक्ट नहीं करेंगे तो आपका कम कटेगा। हम यहाँ पर कर देते हैं नो पे। बाकी यहाँ पर ट्रेवल इंश्योरेंस है, कुछ पैसे लगेंगे, ठीक है। अगर आप इन्हें सेलेक्ट करके रखेंगे तो जो आपका अमाउंट है उसमें कुछ प्लस हो जाएगा। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, अगर मैं यहाँ पर क्लिक करके प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक करता हूँ, भाई मोबाइल नंबर डालना पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे पहले मोबाइल नंबर ही डाल देते हैं। अब चलिए हम प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक करते हैं। अब जैसे आप क्लिक करेंगे, अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपसे IRCTC का अकाउंट मांग रहा है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर IRCTC का अकाउंट डाल के लॉगिन कर लेना है। अगर आपके पास नहीं है तो आप क्रिएट IRCTC account पर क्लिक करके अकाउंट बना सकते हैं। तो फिलहाल मेरे पास है, चलिए मैं यहाँ पर IRCTC का अकाउंट डाल देता हूँ। ओके, सो दोस्तों आप देख सकते हैं कि जैसे हमने IRCTC का ID डाला, यहाँ पर अमाउंट शो करने लगा कितना, 1654 रुपये, वहाँ पर 1300 दिखा रहा था। इसकी वजह से मैं आपको बोला कि आप वह चीज़ सेलेक्ट मत करना। अगर आप यह चीज़ सेलेक्ट करेंगे तो 129 129 पर व्यक्ति पर 129 रुपया बढ़ जाएगा। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर 1320 शो कर रहा है, लेकिन वहाँ पर 1600 शो कर रहा है। तो अगर हम इस चीज़ को सेलेक्ट नहीं करते हैं, अगर इसे हम सेलेक्ट कर लेते हैं और हम इसे भी हटा देते हैं, अभी आप देखना जो हमारा पेमेंट है वह कम हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर हम एस कर देते हैं, तो जैसे हम क्लिक करेंगे अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर 1389 रुपया शो कर रहा है, ठीक है। तो आपको ध्यान से, मैं आपको अगेन दिखा देता हूँ, आपको ध्यान से इसे अनचेक कर देना, नहीं तो आपके ज़्यादा पैसे लग जाएंगे, कट जाएंगे, ठीक है। हमको टिकट तो रिफंड करना नहीं है, तो आप यह वाला सेलेक्ट कर लेना, उसके बाद में प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक कर देना। जैसे आप पेमेंट पर क्लिक करेंगे, अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर 1389 रुपया शो कर रहा है। अब आप इजीली यहाँ पर क्लिक करके पेमेंट कर सकते हैं। जैसे आप क्लिक करेंगे यह रीडायरेक्ट कर देगा आपको आपके फ़ोन पे में, वहां से आप पेमेंट कर लेना। अब चलिए हम आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग की मदद से समझा देते हैं। हमने एक टिकट बुक किया था।
ओके, सो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जब हम टिकट बुक कर रहे थे यहाँ पर 801 रुपया शो कर रहा था। तो आपको क्या करना है, आपको फ़ोन पे या फिर पेटीएम से पेमेंट कर देना है। तो जैसे मैं फ़ोन पे से कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं मैंने क्लिक किया, क्लिक करने के बाद में डायरेक्टली आपको पेमेंट कर देना है। तो हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। ओके, आप देख सकते हैं कि पेमेंट सक्सेसफुल हो गया।
अब आपको थोड़ा सा वेट करना है, कट नहीं करना है, ठीक है। अगर आप कट कर देंगे तो प्रॉब्लम आ जाएगी। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो आपने IRCTC का अकाउंट बनाया था वह IRCTC का अकाउंट डाल देना है। जब आप डालेंगे तभी जाके टिकट वहाँ पर शो करेगा, नहीं तो नहीं करेगा, ठीक है। आप देख सकते हैं कि हमने ID और पासवर्ड दोनों डाल लिया। अगर आप IRCTC का अकाउंट नहीं बना पाते हैं तो कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके बता देना, हम आपको बता देंगे। ओके, अब आप देख सकते हैं कि नीचे कुछ मिनट शो कर रहा है, तो इसी मिनट के बीच में आपको लॉगिन कर लेना है। और यहाँ पर कुछ कैप्चा दिया था तो हमने कैप्चा डाल के ओके किया। जैसे हमने ओके किया, अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें मैसेज भी आ गया, 783 रुपये हमारा कटिंग हुआ है। और जो हमारा टिकट है प्लस जो PNR number आप देख सकते हैं कि हमारे मोबाइल में मैसेज के थ्रू आ चुका है, जीमेल के थ्रू आ चुका है, ठीक है। आप देख सकते हैं हमने 2 तारीख का टिकट बुक किया था। अब अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको ऊपर डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा, आप इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको रिटर्न करना है तो लेफ्ट साइड में बुक ए रिटर्न टिकट का ऑप्शन है, वहाँ से भी आप कर सकते हैं। तो अगर हम डाउनलोड पर क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं कि हमारे फ़ोन में यह जो टिकट है वह PDF में सेव हो जाएगा, ठीक है। बाय the way मान लो अगर आप सेव नहीं कर पाते हैं तो आपको किस तरीके से सेव करना, चलिए हम आपको बता देते हैं। अगर आप भूल जाते हैं गलती से भी, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर PDF में जो हमारा टिकट है वह आ चुका है, ठीक है। RAC 32 है, अभी RAC 23, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सब कुछ आ चुका है, ठीक है। अब दोस्तों मान लो जिस समय आप टिकट बुक कर रहे हो उस समय आप भूल जाते हैं कि हाँ भाई हमने टिकट बुक किया था और बाद में आपको निकालना पड़े, एक आध 2 घंटे बाद निकालना पड़े, तो आप कैसे निकालेंगे? तो इसके लिए आपको confirm ticket ही पर क्लिक करना है, जो एप्लीकेशन वहाँ पर क्लिक करना है। आपको नीचे कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, ठीक है, 5 ऑप्शन मिलेंगे। तो आपको ट्रिप वाले ऑप्शन पे क्लिक करना, बीच वाले पे। जैसे आप क्लिक करेंगे अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो हमने टिकट बुक किया था उसका पूरा डिटेल आ चुका है। आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आप देख सकते हैं कि वही पेज आ चुका है। अब आप इस पेज को अगेन डाउनलोड टिकट पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ, आप देख सकते हैं जैसे हम डाउनलोड करेंगे या डाउनलोड हो जाएगा। अब अगर हमको शेयर करना है या तो PDF में देखना है, हम सिंपली क्लिक करके देख सकते हैं। आप देख सकते हैं कि RAC कितना है, क्या है। अगर आपको डाउनलोड करना है या शेयर करना है तो आपको ऊपर 3 डॉट मिलेगा, यहाँ पर क्लिक करके सेंड फाइल पर क्लिक करके आप किसी के पास इस PDF को सेंड कर सकते हैं ईजिली। अगर आप ट्रेवल कर रहे हैं और आप इस टिकट को TT को दिखा देते हैं तो TT मान जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा इस टिकट से।
तो दोस्तों जिस तरीके से मैं आपको बताया आपको सेम टू सेम इसी तरीके से करना। सारा प्रोसेस काफ़ी ज़्यादा आसान है, आपको कुछ भी नहीं करना। कुछ ही मिनट में आप अपने मोबाइल फ़ोन से टिकट बुक कर पाएंगे और आप उसे PDF में सेव भी कर पाएंगे। अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे अगर आपके पास PNR number है तो आप PNR number से PDF में कैसे टिकट को सेव करेंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।